हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं आपका अपना यूटूब प्रेंड्स आज किस वीडियो में हम जानेंगे कैसे आप अपने अंड्रोइड मोबाइल के कैमरे को कैसे आप एजा वेबकेम कैसे यूज कर सकते हैं अगर आपके पास लेप्टॉप है या डेक्टॉप है तो आप जो है वेबकेम बना सकते हैं अपने मोबाइल फोन को तो कैसे इस इंपली आपको गूगल को उपन करना है और यहां पर गूगल में सर्च करना है ड्रोइड के क्लाइंट इसको जो है सर्च करना है और फॉर्स स्टार्ट करने का बूलेगा स्टार्ट कर देना है आपके पास यह सॉफ्वेर जो है डाउन्लोड होना स्टार्ट हो जाएगा मैं अपने के स्मस की डाउन्लोडिंग फिलाल कैंसिल कर देता हूं और आपको मैं बता दूँ यह स्काइप ठीक है MS Teams जूम जैसे सॉफ्वेर पर आप जो है ऑनलाइन वर्क कर सकते हैं इस सॉफ्वेर की हेल्प से ठीक है आप मीटिंग्स वगरा भी जोइन कर सकते हैं यहां पर देखिए आपके सामने इसका सेटप डाउन्लोड होके आजाएगा आपको सिंपल सा इसको इंस्टॉल करना है यहां पर इसको एडमिन प प्रेट स्टॉर में आपको सर्च करना है Droidcam, वेबकेम for pc आपको यहां पर सर्च करना है और सेडमिन पर इस सोफ्वेर को यहां पर आपको इंस्टॉल कर लेना है इस एप्लिकेशन को फो एप्लिकेशन देखे हैं हमाते सिस्टम इंस्टॉल हो गई है इसको उर्फन किया इसे आप Wi-Fi से connect कर सकते हैं ठीक है और आप चाहे तो इसको webcam as a USB में भी यानि data cable से connect करके भी कर सकते हैं नहीं तो आप अपने laptop के hotspot से भी connect करके कर सकते हैं तो हम अपने case में mobile के hotspot से इसको connect करेंगे तो देखें यहाँ पर आपको यह option देखने को मिलेगा device IP का अब आपको इसको कैसे connect करना है यह देखते हैं तो देखें यहाँ पर आपके सामने यह option आ गया है device IP अब हमें यह device IP कहां से मिलेगा तो simply आपको अपने mobile में इस app को open करना है और आपको यहाँ पर देखिए आपको device IP जो है देखने को मिल रहा है इस device IP address को आपको यहाँ पर enter कर देना है एकदम सही IP address आपको open करना है port number by default रहेगा अगर आप चेंज करने चाहिए तो चेंज भी कर सकते हैं यहाँ पर आपको यह पूस्ट रहा है कि आप फाली वीडियो चाते हैं यह audio भी चाहते हैं तो देखिए यहाँ पर जैसे स्टार्ट किया तो webcam स्टार्ट हो ग इस application में आपको कुछ settings वगरा भी देखने को मिल जाती है आप इन settings को चेक कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर अगर आप jpeg file वगरा save करना चाहते हैं तो उसकी directory आप यहाँ पर पात दे लिजिए तो save भी हो जाएगा तो उमीद करता हूँ friends आप सभी को वीडियो जो है जरू अच्छे लगे होगी वीडियो अच्छे लगे तरह वीडियो को लाइक करना चनल को सब्सक्राइब करना अगर आप ने अभी तक मेरे को इंस्टाग्राम फेस्बूक और ट्वीटर पर फॉलो नहीं किया तरह फॉलो कर लिजिए मेरा यूजरने में official Mr.bot तो चले friends मैं मिलत आपसे विसे नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत